दोस्तो एक्टर शाहिद कपूर इस समय अपने करियर के पीक पर है कभीर सिंग जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म दे चुके हैं शाहिद अब अपकमिंग फिल्म जर्सी की वज़ा से सुर्ख्यों में है इस बीच अब खबर आ रही है कि एक्टर एक बार फिर पुछ अलग और बड़ा करने जा रही है वो तीन साल बाद फिर बड़े पर एक पीरेट फिल्म में नजर आ सकते हैं कहा जारा है कि शाहिद कपूर छत्रपती सिवाजी के रोल में नजर आ सकते हैं दुस्त रिपोर्ट की माने तो बताया जा रहा है कि शायद कपूर अपनी कबीर सिंग की टीम के साथ इस बड़े प्रोजेक्ट पर चर्चा कर रहे हैं कबीर सिंग के प्रोड्यूसर रहे अश्रनी वर्जे ने इस प्रोजेक्ट पर काम करने का मन बनाया है और इसी सिलसिले में वो साउथ की बड़ी प्रोडक्शन कमपनी लाइका प्रोडक्शन संग हाथ मिला सकते हैं अगर ये खबर सही साबित होती है तो ये दूसरा मौका होगा जब शाहिद किसी फिल्म में एतिहासिक किरदार निभाते नजर आएंगे इससे पहले उन्होंने संजे लीला बंताली की महत्वकांश्री फिल्म पदमावत में राजा महरावल रतन सिंग का रोल अदा किया था उस फिल्म के किरदार को काफी पसंद किया था और शाहिद कपूर की एक्टिंग ने सभी का दिल जीत लिया था दोस्तों जब लोगों ने उन्हें बहुत पसंद किया है तो अब ऐसे में अगर वो बड़े परदे पर श्रिवाजी महराज का रोल प्ले करते हैं तो लोगों की उमेदे होना लाजबी है सभी के लिए वे श्रिवाजी आस्ता का प्रतिक है और अगर उन पर फिल्म बनती है तो हर बारिक्यों पर दर्शक की पैनी नजर रहती है और किसी भी तरह की गल्पी बरदाश नहीं की जा सकती वैसे यह पहली बार नहीं है जब कोई शत्रपतिक श्रिवाजी का रोल अदा करने पर विचार कर रहा हो खबर है कि रिकिस देश्मुक भी अपने प्रोडक्शन हाउस के जरिए इस खास प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं वहीं कुछ खबरे तो ऐसी भी है जहां पर कहा गया है कि अक्टर सल्मान खान को भी इस रोल के लिए मेकर्स की तैयारी है लेने की वेल अब सल्मान खान शाहित कपूर दोनों में से कौन 17 शिवाली का रोल अच्छा प्ले कर सकता है और मेकर्स की सबसे पहली परसंद कौन है यह तो आने वाले थोड़े समय में पता चलियागा वेल आपकी ग्याराय हैं नीचे कमेंड बॉक्स में अपनी राइदें और दे खानी यथजा इट कडिया झाले वीछ में इट बॉक्स में है था खानी साहितानी चाहर आनिशितoy कर से और दारे चाहर हैं बॉक्यार हैं और दो